तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती 2023 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट है। MPESB ने 40% और 50% वालों के लिए एक तगड़ा झटका यहां पर दिया है। ऑफिशियल नोटिस भी जारी कर दी गई है। तो वर्ग एक और वर्ग दो दोनों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना, क्योंकि चाहे वो आपकी शिक्षक भर्ती हो, पटवारी भर्ती हो, पुलिस भर्ती हो, एमपीएसआई कोई भी भर्ती हो, सभी भर्ती संबंधित जानकारी सबसे पहले आपके अपने चैनल Success Junction पर ही आपको देखने को मिलती है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑफिशियल नोटिस में क्या कहा गया है, क्या बातें यहाँ पर कही गई हैं, सारी जानकारी हम आपको डिटेल में देने वाले हैं। तो सबके लिए ये वीडियो अति महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। अगर अभी आप MPESB के ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर जैसे आपको एक एडमिट कार्ड वाला ऑप्शन।
तो साथियों, जैसा कि आपको पता है एमपी पुलिस का एग्जाम आने वाला है। आपकी तैयारी लगभग पूरी हो चुकी होगी, अब केवल कमी रह गई है तो वो आपके प्रैक्टिस की। तो आपके प्रैक्टिस को और परफेक्ट बनाने के लिए चक्षु प्रकाशन के द्वारा बेहतरीन प्रैक्टिस सेट यहाँ पर एमपी पुलिस के लिए लेकर के आया गया है, जिसमें 20 प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेंगे, 5 सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे और लगभग 2200 बहुविकल्पीय प्रश्न आपको देखने को मिलने वाले हैं। हर एक सब्जेक्ट के प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। कुछ इस तरह से आपको प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको हर एक क्वेश्चन दिया गया होगा और इसी प्रैक्टिस सेट के पीछे आपको इन क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी बेहतरीन तरीके से यहाँ पर दिया गया है। इस पुस्तक, इस प्रैक्टिस सेट के अलावा चक्षु प्रकाशन के द्वारा एमपी पुलिस आरक्षक के लिए बेहतरीन किताब भी निकाली गई है। तो इस किताब से आप तैयारी कर सकते हैं और प्रैक्टिस सेट से अपनी प्रैक्टिस को और मजबूती प्रदान कर सकते हैं और एमपी पुलिस के एग्जाम में अपनी एक सीट पक्की कर सकते हैं। प्रैक्टिस सेट और जो आपकी बुक है उसकी लिंक आपको DESCRIPTION बॉक्स में देखने को मिल जाएगी, जो कि आपको इसी वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। DESCRIPTION बॉक्स में जाकर के Amazon या FLIPKART किसी से भी आप इस पुस्तक को मंगा सकते हैं। Amazon और FLIPKART दोनों की लिंक आपको DESCRIPTION बॉक्स में देखने को मिल जाएगी।
ऑप्शन आ रहा था, उसी के बगल में एक नोटिस वाला ऑप्शन भी आने लगा है। जैसे ही आप इस नोटिस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने एक पीडीएफ खुल करके आ जाएगी, जो कि ऑफिशियल सूचना जारी की गई है मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल आयोग के द्वारा। ठीक है, तो वो सूचना क्या है, इसका मतलब क्या है, सारी जानकारी आइए पढ़ करके आपको समझा देते हैं। तो पहले हम पूरी ये जानकारी पढ़ लेंगे, पढ़ लेंगे क्या लिखा गया है, उसके बाद में आपको समझाएंगे कि आखिर इसका मतलब क्या है। तो देखिए, उच्च माध्यमिक शिक्षक चयन परीक्षा 2023 का विज्ञापन दिनांक 28/4/2023 को जारी किया गया था। दिनांक 18/5/2023 से 1/6/2023 तक आवेदन पत्र भरने की तिथि निर्धारित की गई थी। नियम पुस्तिका के विभिन्न विभागीय नियमों के तहत अपात्र याचिकाकर्ताओं के द्वारा माननीय न्यायालयों से अंतिम राहत प्राप्त कर आवेदन भरने की अंतिम तिथि 1/6/2023 के पश्चात आवेदन भरे गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यह कि दिनांक 26/7/2023 को कर्मचारी चयन मंडल के द्वारा हाई स्कूल जो टेस्ट आपका मतलब कि वर्ग एक वाला जो मेंस एग्जाम है, प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं। उसमें ऐसे आवेदक भी सम्मिलित हैं जिन्हें विभिन्न आधारों पर माननीय न्यायालयों के द्वारा आवेदन पत्र भरने एवं परीक्षा में बैठने हेतु अंतरिम राहत देकर के अंतिम परिणाम न्यायालयीन प्रकरणों के निराकरण के अधीन रखने की आदेश दिया गया है।
दिनांक एक छह दो हज़ार तेईस के पश्चात आवेदन पत्र भरने वाले आवेदकों को सूचित किया जाता है कि यदि उन्हें डब्ल्यूपी यानी कि रिट पिटीशन के सुनवाई के दौरान प्रदान की गई अंतरिम राहत को माननीय न्यायालय द्वारा बाद में निरस्त किया गया हो अथवा याचिका को खारिज कर दिया गया हो, ऐसी स्थिति में अंतरिम राहत के तहत आवेदकों को जारी प्रवेश पत्र की वैधता स्वयं ही समाप्त हो जाएगी। ऐसे अंतरिम राहत निरस्त निराकृत डब्ल्यूपी प्रकरणों के आधार पर वर्ग एक में किसी भी आवेदक को सम्मिलित होने की पात्रता नहीं रहेगी। अतः उपरोक्तानुसार दिनांक एक छह दो हज़ार तेईस के पश्चात आवेदन पत्र भरने वाले आवेदकों को सूचित किया जाता है कि परीक्षा में उपस्थित, परीक्षा में उत्तीर्ण होने मात्र से उन्हें भर्ती संबंधी आगामी कार्रवाई प्रक्रिया में कोई दावा नहीं बनता है। साथ ही डब्ल्यूपी अथवा अंतरिम राहत प्रदान के संबंध में त्रुटिपूर्ण जानकारी देने वाले अभ्यर्थियों की अभ्यर्थिता भी किसी भी स्तर पर निरस्त करने का अधिकार मंडल के पास में सुरक्षित है। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है, कंट्रोलर mpesb भोपाल के द्वारा जारी किया गया है। अब इसका अर्थ मतलब क्या है ये हम आपको बता दें। देखिए, अभी आपको पता है कि चालीस पचास परसेंट को लेकर के चालीस परसेंट पचास परसेंट, इसके अलावा एज इशू जो था आयु को लेकर के कुछ लोगों ने रिट पिटीशन डाली थी और कुछ लोगों की रिट पिटीशन खारिज हो गई थी। जैसे कि जबलपुर जो ब्रांच है, जो जबलपुर हेड, हेड वो है आपका न्यायालय है, इसके अलावा आपका ग्वालियर खंडपीठ से जो है याचिकाएं खारिज कर दी गई थी। लेकिन इंदौर में जो है कुछ याचिकाओं को लगभग अस्सी परसेंट जो आपकी इंदौर न्यायालय वाली याचिकाएं थी उनको जो है पास कर दिया गया, उनकी याचिका मान ली गई और उनको जो है परीक्षा में बैठने की अनुमति प्रदान कर दी गई और बोला गया कि दोबारा जो है आपका पोर्टल चालू हो गया था याचिकाकर्ताओं के लिए और सत्रह तारीख जो है वो लास्ट डेट रखी गई थी जिन लोगों ने याचिका के थ्रू अपने फॉर्म भरे थे। अब यहाँ पर mpesb ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया कि भाई जिन लोगों ने एक छह दो हज़ार तेईस के पश्चात यानी कि सत्रह तारीख तक जिन लोगों ने फॉर्म भरे हैं, अगर उनके द्वारा जारी की गई जो याचिका वगैरह उन्होंने लगाई है किसी भी स्तर पर खारिज की जाती है या माननीय न्यायालय के द्वारा उनके विरुद्ध में परिणाम दिया जाता है तो उनकी उम्मीदवारिता स्वयं ही समाप्त हो जाएगी। अर्थात भले ही आपका एडमिट कार्ड आ गया है याचिकाकर्ता वालों का, लेकिन किसी भी स्तर पर मान लीजिए आपकी ज्वाइनिंग भी होने वाली है और तभी आपका मान लीजिए न्यायालय के द्वारा उस याचिका को खारिज कर दिया जाता है तो आपकी ज्वाइनिंग वहीं पर रुक जाएगी। ठीक है, इसका पूरा अधिकार जो है वो आयोग जो है वो अपने पास रख रहा है, मतलब ये इनका कहना है। कल अभी सुनवाई हुई है और कल काफी सारी जो है जबलपुर में काफी सारी याचिकाओं को खारिज कर दिया गया है, जबकि इंदौर में उन याचिकाओं को पास कर दिया गया था। तो इसी बात को लेकर के यहाँ पर mpesb ने ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है, जिससे कि पहले ही बता दिया जाए, जैसे कि अगर मान लीजिए किसी स्तर पर अगर रिट पिटीशन को खारिज किया जाता है, फिर अगर आपकी जो उम्मीदवारिता है वो समाप्त की जाती है, तो आप वापस से जो है कोई कोर्ट केस ना कर सके किसके ऊपर, mpesb के ऊपर। इसलिए mpesb ने ये आपको नोटिस पहले ही बता दिया है कि किसी भी स्तर पर अगर कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो आपकी उम्मीदवारिता निरस्त कर दी जाएगी। तो अब यहाँ पर वर्ग एक वाले जो लोग लगाए हैं वो लोग टेंशन में आ गए हैं, वर्ग दो वाले भी याचिका लगाने की सोच रहे हैं। तो वर्ग दो वाले आपको हम पहले ही बता दें, मेरे कहने पर ऐसा मत करना सर आपने कहा मैंने याचिका लगा दी खारिज हो गई।
मैं फिर से कह रहा हूँ, मैं किसी भी लॉयर को आपको नहीं बोल रहा हूँ इन्हीं लॉयर पर जाइए या उन लॉयर पर जाइए, क्योंकि जैसा यहाँ पर ऑफिशियल नोटिस दे दिया गया है तो जो लोग भी याचिका करेंगे वो अपने स्वयं के उस पर याचिका करें, ठीक है ना। मतलब कि अपने उनकी जिम्मेदारी स्वयं की होगी। किसी भी स्तर पर याचिका खारिज होती है तो MPSB या फिर हमारे चैनल का उसमें कोई लेना देना नहीं रहेगा, ये आप लोग अपने दिमाग में रख लीजिए, ठीक है। बाकी जो लोग रिट पिटीशन के थ्रू अभी एग्जाम देने तो जाएंगे ही जाएंगे, वर्ग एक वाले जिन लोगों ने रिट पिटीशन लगाई है और उनको आदेश मिला है एग्जाम देने का, तो एग्जाम देने वो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जिन लोगों ने इसमें रिट पिटीशन लगाई थी, अब वो लोग यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं कि अब वो सीधे सरकार के पास में जाएंगे, यानी कि माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के पास में जाएंगे और वहां से चालीस परसेंट और पचास परसेंट को जो है लागू करवाने का प्रयास करेंगे। अगर वहां से लागू हो गया तो फिर यहाँ से जो है आराम से फिर कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी, फिर चालीस पचास परसेंट वाला कोर्ट भी कह देगा भाई जब सरकार ही मान रही है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो कोर्ट भी कर देगा। तो अब एकमात्र सहारा रह गया है कि माननीय शिवराज सिंह चौहान जी के पास जाकर के चालीस पचास परसेंट को लागू करवाया जाए। आप लोग क्या चाहते हैं, चालीस पचास परसेंट लागू हो या फिर ना लागू हो, वो आप जो है हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि अगली वाली वीडियो में हम आपके क्वेश्चन को जो है पिकअप कर लेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें हमारा टेलीग्राम चैनल है Success Junction लाइव, जिसकी जो है लिंक आपको DESCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगी, Success Junction लाइव, ठीक है। जंक्शन के आगे आपको लाइव भी लिखना है। ये टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर समय समय पर आपको सारी अपडेट मिलती रहती है, साथ ही साथ में यहाँ पर आपको फ्री में study material भी प्रोवाइड कराया जाता है। तो वर्ग एक वर्ग दो वाले जो भी तैयारी कर रहे हैं वो यहाँ पर जाकर के फ्री में study material डाउनलोड कर सकते हैं। Hindi की किताबें, मैथ की बहुत सारी किताबें, English की बहुत सारी किताबें, बहुत अच्छी अच्छी पब्लिकेशन की किताबें, राकेश यादव सर किताबें, ब्रह्मास्त्र फॉर्मूला बुक, ये सब आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में Success Junction लाइव चैनल में मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट सेक्शन में जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और ये सुविधा केवल केवल Success Junction के सब्सक्राइबर्स के लिए है, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद में आप जाकर के वहां से सारी किताबें फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जैसे ही कोई अपडेट आती है इस भर्ती से रिलेटेड तो हम आपको सबसे पहले बता देंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। कोई भी अपडेट आएगी तो हम आपको बताएंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि जो भी नई अपडेट आए किसी भी भर्ती संबंधित वो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।